हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका train enquiry पर। और आज की ट्रेन जानकारी में मैं कुछ नई ट्रेन के साथ साथ रेल अपडेट के बारे में आपसे बात करूंगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि रेलवे की हर छोटी बड़ी अपडेट आपको समय से मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और पहले कुछ नई ट्रेन की बात करते हैं। नौ हज़ार एक सौ पैंतीस गुजरात क्वीन को शुरू किया जा रहा है बाईस सितंबर से। वलसाड से इसकी टाइमिंग है सुबह चार पाँच पर, दस पच्चीस पे अहमदाबाद पहुंचेगी सूरत और वडोदरा के रास्ते। और इसी प्रकार ये ट्रेन 21 सितंबर को शाम को छः बजकर दस मिनट पर अहमदाबाद जंक्शन से रवाना होगी। नौ हज़ार एक सौ छत्तीस के रूप में रात को बारह पच्चीस पे वलसाड़ पहुंचेगी। अहमदाबाद से मुंबई सेंट्रल के बीच में गुजरात सुपरफास्ट को शुरू किया जा रहा है नौ हज़ार बारह के रूप में सात बजे अहमदाबाद से ट्रेन चलेगी इक्कीस तारीख को, जबकि ये ट्रेन पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर मुंबई सेंट्रल से गुजरात सुपरफास्ट के रूप में अहमदाबाद के लिए चलेगी बीस सितंबर से, टाइमिंग पाँच पैंतालीस। दोनों ट्रेनें रिजर्व हैं। अब कुछ अनरिजर्व मेमो स्पेशल की बात करता हूँ। समस्तीपुर से मुजफ्फरपुर के बीच में सोलह तारीख से शुरू होगी, पाँच चार पैंतालीस जो है सुबह इसका टाइमिंग है समस्तीपुर से। और मुजफ्फरपुर से ट्रेन जो है वो समस्तीपुर के लिए मेमो स्पेशल सोलह सितंबर को बारह बजकर पच्चीस मिनट पर चलेगी। तीन पैंतीस पे मुजफ्फरपुर से नरकटियागंज जंक्शन के लिए ट्रेन सोलह सितंबर दो हज़ार इक्कीस से चलेगी। सात सत्ताईस पे पहुंचेगी नरकटियागंज। यहाँ से ये ट्रेन अगले दिन सुबह सत्रह तारीख को तीन बजे नरकटियागंज से रवाना होगी। छः पच्चीस पे मुजफ्फरपुर जंक्शन। मुजफ्फरपुर जंक्शन से रक्सौल के बीच में भी मेमो शुरू की जा रही है। आठ पैंतीस इसकी टाइमिंग रहेगी। बारह पच्चीस पे रक्सौल पहुंचेगी सोलह तारीख को। इसी दिन ये ट्रेन शाम को साढ़े चार बजे रक्सौल से रवाना होकर मुजफ्फरपुर जंक्शन पहुंचेगी रात को नौ बजकर तीस मिनट पे। पटना से गया के बीच में दो मेमो स्पेशल शुरू की जा रही हैं पंद्रह तारीख से। पहली ट्रेन की टाइमिंग है पटना से गया के लिए सुबह साढ़े छः बजे, जबकि दूसरी ट्रेन जो है दोपहर में एक बजकर पैंतालीस मिनट पर पटना से चलेगी, गया पहुंचेगी साढ़े चार बजे। जबकि गया से पटना के लिए जो दो, दो टाइमिंग है उसमें पहली ट्रेन सुबह दस बजे चलेगी, पटना पहुंचेगी बारह बजकर पचास मिनट पर। दूसरी ट्रेन शाम को चलेगी छः बजे गया जंक्शन से और पटना पहुंचेगी रात को आठ बजकर पचास मिनट पे। इसके अलावा वाराणसी से पटना के लिए भी मेमो स्पेशल शुरू की जा रही है। सोलह सितंबर को तीन बजे दोपहर में वाराणसी से ट्रेन चलेगी, जबकि सोलह सितंबर से सुबह जो है पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर पटना से रवाना कर दोपहर एक दस पे वाराणसी जंक्शन पहुंचेगी। एग्जाम स्पेशल ट्रेन नौ हज़ार आठ सौ उन्नीस और बीस Jaipur से कोटा के बीच में दो ट्रिप को शुरू की जा रहा है। चौदह और पंद्रह सितंबर को कोटा से ट्रेन शाम को सात बजकर पैंतालीस मिनट पर रवाना होगी। सवाई माधोपुर के रास्ते बारह पंद्रह पे Jaipur पहुंचेगी और इसी दिन जो है वो पंद्रह और सोलह नौ को रात को सवा एक बजे रवाना होगी Jaipur से कोटा अगले दिन पहुंचेगी। अगली रेल अपडेट अंगुल और तालचेर रोड के बीच में आ रही है। ये खुर्दा रोड डिवीजन के अंदर आता है, पूर्व तटीय रेलवे के अंदर। यहाँ पे जो है वो एक मालगाड़ी डिरेल हो गई है। एक ब्रिज था एक चैनल के ऊपर और वो लगातार हो रही बारिश के कारण बह गया था और ड्राइवर या कोई भी रेलगाड़ी इसको देख नहीं पाया और गाड़ी जो है वो उस ब्रिज के ऊपर से है और डिरेल हो गई। हालांकि जान माल की कोई हानि नहीं हुई है।
राई का बाग डेगाना विद्युत कार्य के लिए जो टेंडर था साठ पॉइंट एक छः करोड़ का जोधपुर डिवीज़न का, इसको जो है वो कैंसिल कर दिया गया है। इस टेंडर की लास्ट डेट जो है 16 सितंबर 2021 थी और उसको बाद में खुलना था, लेकिन किन्हीं वजह से जो है इस टेंडर को जो है वो कैंसिल कर दिया गया है और अब ये दोबारा से किया जाएगा। इसके अलावा जो है एन डब्ल्यू आर में चलने वाली चौदह रेल सेवाओं में जो है वो एग्ज़ाम को देखते हुए किसी में द्वितीय श्रेणी श्रेणी तो किसी में सेकंड सीटिंग का जो है वो डिब्बों में बढ़ोतरी की जा रही है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं चौदह ट्रेनें हैं, कौन सी ट्रेन, ट्रेन नंबर, किस डेट को किस स्टेशन से और किस प्रकार के डिब्बे की बढ़ोतरी की जाएगी, आप आराम से देख सकते हैं। चौदह ट्रेनों में जो है एग्ज़ाम के कारण जो है वो बढ़ोतरी की जा रही है, अस्थायी रूप से बढ़ोतरी है, बाद में डिब्बों को हटा लिया जाएगा। तो ये आज की रेल न्यूज़ थी आपके लिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। वीडियो से संबंधित किसी प्रकार की कोई इंक्वायरी या सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट करें। चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि रेलवे से संबंधित ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपसे रेलवे किसी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।